Good afternoon students, हमने chapter 2 शुरू किया है आज अपनी book का, ठीक है? तो सबसे पहले सबी बच्चे, जो बच्चे नए आए हैं, जो बच्चे काम नहीं कर रहे हैं, और जो बच्चे कर रहे हैं, सबसे पहले जब class चल रही होती है, तो सिरफ तुम्हे class लेनी है, और किसी subject का काम, या और कोई काम, घर का और कोई काम, सब छोड़के सिरफ class लेनी हैं, और उसके notes साथ साथ बनाने हैं, ठीक है? ये notes मैं बाद में भी भीजती हूँ, PDF की form में, इसको तुम साथ साथ बनाओगे, तो कितना अच्छा लगेगा, है ना? तुम साथ साथ बनाओगे, तो साथ साथ revise होता जाएगा, इसके बाद quiz attempt करो, जो quiz के questions है, वो सारे notes में सही पूछ जाते हैं, जो quiz है वो थोड़ी देड में आता है, तो अगर तुम एक तो बाद चेक करोगे दिन में, तो उस वक तक आ जाता है, ठीक है? तो तुम quiz attempt किया अगरो, चाहे तुम आरे दो marks आए, तीन marks आए, कितरे भी marks है, जब तुम कोई question attempt करते हो एक बरी, तो तुम्हें उस question का experience हो जाता है, ठीक है? अगर तुमने class देखी है, notes बनाए है, तो तुम्हें ये तो पता ही है कि वो कहां से क्या बता रहे हैं, question का meaning तो समझ में आ रह हो, इसलिए तुम्हारे इतने सारे paper होते हैं, mid term, unit test, pre board, board, क्यों होते हैं, इसलिए होते हैं, ताकि तुम्हें एक बार experience हो जाए किसी question का, जब तुम किसी question को गलत करते हो, तो तुम्हें लगते है कि उसका answer मैं ढूंडू, या फिर तुम उस question के बारे में जरा सा भी सोच हो, तो तुम उसके answer की तरफ अगली बार answer देखोगे, या उसी वक्त answer ढूंने की, अगर तुम्हारी dedication होगी, तो तुम्हें वो answer हमेशा याद रहेगा, ठीक है, और अगली बार देखोगे, तो भी आद रहेगा, तो इसलिए quiz ज़रूर attempt करने हैं इस बच्चों को, और last मे यह जो assignment है, यह हम discuss कर रहे हैं, इस assignment को सबच्चे अपनी copy में करेंगे, जो भी question इस में से, या notes में से, या कहीं से भी समझ नहीं आता है, वो तुम पूछ सकते हो, ठीक है, तो हम discuss करते हैं, first question है, कि give reason, kingdom protesta, जो हमारे 5 kingdom classification है, monira, protesta, fungi, plants and animal है ना, उसमें second वाले kingdom क्या है, kingdom protesta, तो इसमें पूछा गया है, कि kingdom protesta में, yuglina भी आता है, desmit भी आता है, साथ में आते है, ठीक है, लिकिन earlier kingdom classification में, इनको different different रखा गया था, ठीक है, ऐसा क्यूं है, कि अभी जो classification है, उसमें साथ में रखा गया है, लिकिन earlier classification में, they were placed in different kingdoms earlier, ठीक है, तो इसलिए हमें पहले यह समझना पड़ेगा, कि yuglina क्या है, और desmit क्या है, और earlier kingdom की जो classification थी, वो कैसे हुई थी, तो यह हमारी two kingdom classification है, हमें पता है, जो two kingdom classification है, वो Aristotle ने भी दी थी, और lenius ने भी दी थी, तो Aristotle ने तो बहुत ज़्यादा basic classification, basis पे दी उसको, ठीक है, सिरफ की red blood होता है या नहीं, वो herbs है, या fish herbs है, या trees है, लेकिन ये जो lenius वाली है ना, इसमें फिर भी उसने कुछ, मतलब अच्छे characters के साथ, अच्छी categorization की है, ठीक है, तो हम इसको देखते है, तो इसमें algae, fungi, plants में और animal में ही divide किया है, इसने भी, लेकिन इसने plant में अच्छे से categorize किया, animals में अच्छे इसको animal क्यों कहते है, क्योंकि इसके पास cell wall नहीं है, तो शुरू से ही लोगों को पता था कि जो yuglina है, वो क्या है, एक animal है, और जो desmid है, जिसको golden algae भी बोलते हैं, वो क्या है, एक plant है, ठीक है, जो algae है, वो plants होते हैं, हमेशा, तो जो algae है, वो plant है, लेकिन जो yuglina है, उस के साथ रखा गया कि ये animal है, ठीक है, क्योंकि yuglina जो है, वो एक animal था, तो इसको different different, जो है, kingdoms में classify किया गया था पहले, लेकिन अब, जो हमारी classification है, present classification, five kingdom classification, अभी six kingdom भी आ गई है, लेकिन हम five kingdom वाले को अभी तक follow करते हैं, तो उसमें kingdom protesta में इन दोनों को रखा गया, ऐसा क्यों है, क्योंकि इन दोनों के जो characters है, वो कौन से है, इन दोनों का cell type eukaryotic है, इन दोनों की जो cell wall है, वो क्या है, present नहीं है, तीक है, ना ही yuglina के अंदर cell wall होती, ना ही algae के अंदर cell wall होती, algae में होती है, जो algae है, वो golden algae, उसके अंदर cell wall होती है, yuglina में नहीं होती, nuclear membrane दो या फिर hetero-trophic दोनों सकते हैं तो इसके अंदर ये सारे करेक्टर्स हैं दोनों के अंदर और यही इनकी similarities हैं और बाकी किंग्डम से ये इसी बेसिस पर दिफरेंट हैं तेक है जो हमारी five kingdom classification है उस पर इन सारे बेसिस पर हमने classify किया था कि इसका जो cell का structure है वो कैसा है prokaryotic है, eukaryotic है, unicellular है, multicellular है इसकी organization कैसी है, nucleus है या नहीं इसका mode of nutrition क्या है, खुद खाना बना सकता है या heterotrophic है इसमें reproduction कैसे होती है और इसकी phylogenetic relationship क्या है phylogenetic relationship मतलब बाकी जो organisms हैं उनके साथ evolutionary relationship क्या है कि कौन पहले आया, कौन बाद में आया इन सब के basis पे इन्होंने divide किया तो इन सब criteria में इन दोनों को kingdom protesta में जो है classify किया जाता है क्योंकि इसमें सारे protesta वाले ही characters हैं ठीक है और पहले इनको different क्यों किया गया जो two kingdom classification थी वो inadequate इसी लिए थी क्योंकि इसमें क्या था eukaryotic organisms को कभी-कभी साथ में नहीं रखा जाता था कभी रख दिया जाता था क्योंकि इसमें plants में bacteria भी थे algae भी थे, fungi भी थे, सब कुछ था और जो animals थे उसमें ugleena भी था, कुछ भी आ रहा था ठीक है और lichens की तो कोई classification थी नहीं तो cell wall difference, unicellular, multicellular जो भी five kingdom classification का basis था ना ये वाला basis यही सारी two kingdom classification की कमिया थी ठीक है, two kingdom classification में यही चीज़े नहीं थी तो अगर तुमें यह लिखने आए कि two kingdom classification क्यों inappropriate थी शाएद ये question है भी तो उसका यही answer होगा कि उसमें cell structure के basis पे कोई divide नहीं हुआ था तो कुछ organisms जो थे उनको समझने आ रहा था गलत उनको classify कर दिया था ठीक है और उनका mode of nutrition जो था वो भी गलत जैसे जो autotrophic थे उनको heterotrophic के साथ कर दिया जो plants है खुद खाना पना बनाते हैं ठीक है वो जो है उनके साथ हमने bacteria को भी कर दिया तो ये सारी इसमें कमिया थी ठीक है इसके बाद second question तुमसे पूछा गया है कि explain करो why five kingdom classification was preferred over two kingdom classification तो इसका same यही होगा चो two kingdom classification थी वो दो लोगों ने दी थी सबसे पहले उसको दिया था Aristotle ने और Aristotle ने तो बहुत जादा ही basic कर दिया था इसने बोला था कि plant और animal दो kingdom होती है सारे organisms इसी में divide हो सकते है जो plants है वो तीन हो सकते है herb, shrub या tree और जो animals है उनको दो में classify किया red blood और without red blood although जो Aristotle था उसके time पे ये सब नहीं था 384 से 322 BC मतलब वो बहुत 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 जादा मतलब एक तरह कि इसे उसने शुरू किया है biology को sciences को तो Aristotle को father of biology भी कहते हैं तो उस हिसाब से उस time पे उसने बहुत जादा काम किया था कि उसने पूरी एक book लिखी इन organisms को सब को categorize किया अपने हिसाब से लेकिन ये enough नहीं था तो बाद में linius ने इसको classify किया तो linius का काम हम देखी चुके हैं जो linius है उसने फिर भी कुछ categorization की algae, fungi, bacteria, bruyophan मतलब गलत किया पर फिर भी काफी चीज़ों को सही भी किया इसमें अगर fungi और bacteria अगर निकाल दे तो बाद की जो हमारी five kingdom classification है उसमें काफी इसमें से ही लिया गया है ठीक है, plants को sub-categorize करेंगे तो यही आएगा जो animals है उसकी भी classification काफी-काफी यही है ठीक है, एक-दो exception के साथ तो जो linius है उसने भी अच्छा काम किया पर इसकी जो कमिया थी, वो क्या थी, five kingdom classification में जो भी खूबिया है वही इसकी कमी है कि उसमें cell structure के हिसाब से organisms को classify किया था unicellular और multicellular organisms अलग-अलग थे prokaryotic और eukaryotic organisms अलग-अलग है ठीक है, जिनके पास nuclear membrane है और जिनके पास nuclear membrane नहीं है वो सब को अलग-अलग डिवाइड किया है जिसका mode of nutrition जैसा है उसको अलग-अलग डिवाइड किया है जिसका body organization cellular है या फिर multicellular है या tissue level है organ level है, organ system level है हमें पता है कि जो एक cell होता है वो क्या बनाता है? बहुत सारे cells में इलके tissue बनाता है बहुत सारे टीशु एक और्गन बनाते हैं जैसे लिवर एक और्गन है इसके बाद ब्रेन एक और्गन है उसमें नर्वस टीशु होता है इसके बाद बहुत सारे और्गन मिलके एक और्गन सिस्टम बनाते हैं जैसे हमारा डाइजसितिव सिस्टम रेस्पिरेटरी सिस्टम और उसके बाद organ systems मिलके organism बनाते हैं, तो body organization के basis पर भी इसको अलग-अलग categorize किया गया, कोई भी ऐसा नी था कि cellular, जिसकी body organization हो, एक ही cell हो, और जो organ system हो, उन सब को साथ हमें classify कर दिया, ऐसा कभी नी हुआ, तो जो two kingdom classification की कमिया हैं, और जो five kingdom classification की खूविया हैं, वो सारी यही है समझ में आगई यह बात, यह सारे questions एक दूसरे से linked ही हैं, देखा जाए तो, on what basis six kingdom classification was given and who proposed this system, तो काल वूज नाम का एक scientist था, जो हमारे काल वूज नाम का scientist थे, उन्होंने six kingdom classification दी थी, तो उन्होंने बोला था कि हमारे जो हैं, three domains of life हैं, कहां गई six, यहीं, काल वूज ने दी थी, 1990 में, तो उन्होंने बोला था कि हमारे three domains of life हैं, यूकेरिया, बेक्टीरिया और आर्किया, तो हमारे जो six kingdom classification है, वो इसी से बनती है, पहला kingdom है आर्किया, दूसरे में आता है बेक्टीरिया, और तीसरे में यूकेरिया, यूकेरिया में क्या क्या आत और हमारे एनिमल्स, तो एक दो, तीन, चार पांच है, तो ये जो हमारे six kingdom है, ये काल वूज ने बताये थे, 1990 में, तो तुम ये six systems, याद कर सकते हो, और लिख सकते हो, इसके बाद next fourth question है तुमहारा, की cell membrane of archaea and bacteria में क्या डिफरेंस है, तो ये तुम्हें एक्पाल को और मैं ने धंक से समझाया भी है, कि जो आर्किया है, उसमें क्या होता है, पेप्टीडो ग्लाइकन जो है, नहीं होता, ठीक है, लेकिन जो बेक्टीरिया है, उसकी cell wall में पेप्टीडो ग्लाइकन की बनी होती है, ठीक है, पेप्टाइड मतलब प्रोटीन, ग्लाइकन मतलब नहीं होता, इसके बाद जो आर्किया है, इसमें एथर लिंकेज होती है, इसमें एस्टर लिंकेज की वज़ा से यह क्या होता है बहुत ही एक्स्रीम कंडिशनस में शरवाईफ कर पाता है इसके बाद मेन तो यही है एन्टिबाइ一 चीज है यह जो एंटिबायोतिक रेजिस्टेंस है यह भी इसी वज़ेसे जाती है इसके cell wall के जो features है ना इसी वज़े से ही क्या होता है यह antibiotic resistance होता है bacteria bacteria के लिए ही antibiotic term derived किया गया है antibiotic antibacteria तो जब भी हमें खासी जो खाम हो जादे तो कि उनकी जो पेप्टिडोग्लाइकन की cell wall है उसको ब्लॉक कर देता है उसकी जो एस्टर लिंकेज है उसको ब्लॉक कर देता है जो हमारी दवाई है तो वो ग्रो नहीं हो पाता और क्यूंकि उसकी जो cell wall है वही ब्लॉक होगी तो उसका खाना पीना इधर उधर नहीं जा पात अब लाज्ट क्वेशन है कि two kingdom classification को Aristotle ने जो की थी उसको कोई credit नहीं किया जाता पर лुणियस वाली को credit देया जाता है यह हम देख चुके हैं कि Aristotle ने बहुत ही basic criteria को देखकर classification की थी लेकिन जो लीनियस की categorization है वो काफी close है हमारी five kingdom classification से उसमें plants जो है उसमें काफी जो है एल्गी आता है जो हमारा ब्रायोफाइटा टेरीडोफाइटा ये सब तक पहुंच गया था ठीक है और जो हमारे एनिमल्स है उसमें भी उसने क्लासिफिकेशन कर दी थी जितना हमें हम इस वक्त जानते हैं उस हसाब से पोरिफरा भी कर दिया था से लेंटरेट आया लीडा सब को ढंग से कर दिया था, इसलिए इसको credit दिया जाता है Aristotle की classification बहुत ही basic थी उसके basis पर हम कुछ भी आगे derive नहीं कर सकते, आगे study नहीं कर सकते, इसलिए Aristotle वाले को जो है, credit नहीं दिया जाता इसके बाद भी तुम्हें कोई question समझ ना आए, या फिर तुम बुक पड़ो और तुम्हें कोई भी doubt हो या आज की class से कोई doubt हो तो पूछ लिया करो, classes जरूर attend किया करो, अपना जो register है, उसको पूरा कर लो, जो तुम्हारे practicals होंगे, वो तुम्हें कराये जाएंगे, लेकिन जो तुम्हारी practical notebooks हैं और जो तुम्हारी class की notebook हैं और जो तुम्हारा record बन रहा है, जो तुम काम कर रहे हो, उसके बेसिस पे ही तुम्हारे marks होंगे, क्योंकि अब हम school तो जानी रहे हम तुम्हें देख तो सकती नहीं कि तुम practical कैसे कर रहे हो या फिर कैसे बच्चे हो तो हमें सारे records के बेसिस पे तुम्हारे marks देने पड़ेंगे तो अपना काम पूरा कर करके भेज़ दिया करें ठीक है?